चत्किसगर के मुख्यमंत्री विश्णुदेव साई आज जार्खंड के संथाल परगना के बरहेट पाडर कूला शिकारी पाड़ा में चुनावी सभा को संबोधित करने जार्खंड पहुचे सीमसाई विशेश्विमान से रायपूर से देवगर के लिए रवानम हुए यहां सबसे पहले बरहेट के गोपालडी में फुटबॉल मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया इस दोरान उनके साथ स्वास्ते मंत्री शियाम विहरी जैस्वाल और बैकुणपूर के विधायक भाईया लाल रजवाडे भी मौजूद रहे इस्थानी नेताओं ने सीमसाई का भव विस्वागत किया और प्रतिक चिन देकर अभिवाधन भी किया एक इस समय में पैदा हुए हैं हमारे स्रभे नेताओं विहरी बात्पई जी 37 गाड़ा और जार्खन को एक साथ बनाए 2000 में और इस नाते हम लोग जुड़वा भाई हैं और मेरा तो जार्खन के बहुत गहरा नाता है हमारी माता जी जार्खन की हैं खूटी लोग सभा खूटी लोग सभा खेत्र में हमारे नामा लोग रहते हैं रोभू भारते जन्ता पाट्डी के नेता हैं और हमेशा हम लोग यहाँ पर चुनाओ परतार में आते रहते हैं जो लोग सभा का चुनाओ है बड़ा महत्पुन चुनाओ है हमारे देश के देश तो परधान मंत्री है श्री नरेन मोंदी जी इनको तेस्री बार परधान मंत्री बनाने के लिए चुनाओ है ये नरेन मोंदी जी का चुनाओ है आप सभी लोग सहमत नहीं की नरेन मोंदी जी को तेस्री बार परधान मंत्री बनाना है न मैं भी आदिवा कि अपने बंदों के निमेदन करने आया हूं कि आजादी के 75 साल में आप देखेंगे तो 55 साल कांग्रेस की सरकार रही है लेकिन कांग्रेस में जाहें भार्कन मुट्पिमूर्था हो आदिवास्यम को खाली बोर्ड बेंग के रूप में इस्वेमाल किया है बंद्वा मदूर कुछ समाद के रखा वकार उन्हugen काम नहीं किया जब ठत्ल बहरी बात सब्धान मंतरी बने तो तो आदिवास्यम के समुषित लिए भारस सरकार में पहली बार और आदिम जातिक कल्यान मंत्राले कागठन कीये पहली बार पायचांका विकास ओ तो पहले मंत्राले कागठन कांग्रेसफ़ार्टी कर सकती थी लेकिन नहीं कि खाली भोट मेंके रूप में आदिवासों का इतेमाल कांग्रेस फार्टी ने किया आज इस देश का जो सरोच पद है महामें